Navratra यानी नौ रातें। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौ रूपों की पूजा की जाती है। दसवां दिन दशहरा के नाम से प्रसिद्ध है। नवरात्रि वर्ष में चार बार आता है। पौष नवरात्रि, चैत्र नवरात्रि, आषाढ़ नवरात्रि और अश्वनी नवरात्रि। नवरात्रि प्रतिपदा से नवमी तक मनाया जाता है। नवरात्रि के नौ रातों में तीन देवियों महालक्ष्मी, महासरस्वती और दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा होती है, जिन्हें Nav Durga कहते हैं। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौ रूपों की पूजा होती है। दुर्गा का मतलब जीवन के दुख को हटाने वाली, अर्थात दुर्गा दुर्गति नाशिनी, समस्त कष्टों से छुटकारा दिलाने वाली देवी माँ दुर्गा स्वरूपा। Nav Durga यानी माँ दुर्गा के नौ रूप। इन नौ रूपों में नौ औषधियां भी विराजती हैं। माँ अम्बे के ये नौ रूप जो समस्त रोगों से बचाकर जगत का कल्याण करते हैं। Navdurga के नौ औषधि स्वरूपों को सबसे पहले मार्कंडेय चिकित्सा पद्धति के रूप में दर्शाया गया और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रह्मा जी के द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया। ऐसा माना जाता है कि ये औषधियां समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली और उनसे बचा रखने के लिए एक कवच का निर्माण करती हैं, इसलिए इसे दुर्गा कवच कहा गया। इनके प्रयोग से मनुष्य अकाल मृत्यु से बचकर लंबी आयु जीता है। तो आइए नौ औषधियां जिन्हें Navdurga के रूप में जाना गया, हम उनकी बात करेंगे। सबसे पहले प्रथम दिन की देवी माँ शैलपुत्री के बारे में। प्रथम शैलपुत्री यानी हरण। Navdurga का प्रथम रूप शैलपुत्री माना गया है। कई प्रकार की समस्याओं में काम आने वाली औषधि हरण हिमावती है, जो देवी शैलपुत्री का ही एक रूप है। ये आयुर्वेद की प्रधान औषधि है जो सात प्रकार की होती है। इसमें हरितिका यानी हरि भय को हरने वाली है, पथया जो हित करने वाली है, कायस्थ जो शरीर को यानी काया को बनाए रखने वाली है और अमृता जो अमृत के समान है, हेमवती अर्थात हिमालय पर निवास करने वाली, चेतकी अर्थात चित्त को प्रसन्न करने वाली, श्रेयसी यानी यश प्रदाता, शुभा अर्थात कल्याण करने वाली। अगली कड़ी में कल हम बात करेंगे नवरात्र के दूसरे दिन की देवी ब्रह्मचारिणी के बारे में और बताएंगे आपको क्या हैं देवी ब्रह्मचारिणी के औषधीय गुण। यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। देवी माँ की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय माँ दुर्गे।